नमस्कार, आदाब, मेरा नाम तमेश्वर सिन्हा है और आ, मैं आज जो है उत्तर बस्तर कांकेर ज़िले के एक स्कूल में मौजूद हूँ, जो रायपुर राजधानी, छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से जो है डेढ़ सौ किलोमीटर दूर कांकेर और वहाँ से जो है पचास किलोमीटर दूरी पर डूमरपानी गांव पड़ता है। सरकारें जो है पानी को लेकर बहुत गंभीर है, स्वच्छ पानी मुहैया कराने के बड़े बड़े दावे करते हैं, प्रशासन जो है स्वच्छ पानी पिलाने को बड़े बड़े दावे करती है, लेकिन इस गांव में जो है पानी एक विकराल समस्या के रूप में उभर कर आ रही है। पानी जो है यहाँ के ग्रामवासी और छोटे बच्चों के लिए जो है घातक साबित हो जा रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि जिला प्रशासन जो है इनको स्वच्छ पानी अभी तक मुहैया नहीं करा पाई है। कारण इसका ये है कि इस गांव में जो है पानी की जिस मात्रा में जो है फ्लोराइड है, फ्लोराइड के कारण जो है छोटे-छोटे बच्चे और गांव के सभी लोगों के जो है दांत पीले हो गए हैं, जिन जिनसे जो है हड्डी गलाने जैसी बीमारी भी हो जाती है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो है छोटे-छोटे बच्चे हैं जिनके दांत जो हैं एकदम पीले हो गए हैं। दिखाइए बेटा दांत, इनके दांत आप देख सकते हैं कि पूरे पीले हो गए हैं और इस उम्र में दांत जो है पीले होना बहुत ही मतलब प्रशासन जो को जो है हर कदम जो है इनको स्वच्छ पानी मुहैया कराना था, लेकिन ये मुहैया नहीं करा पाई है। हम कुछ बच्चों से भी बात करेंगे। आ, बेटा आपका क्या नाम है?
विनय सूरी।
आपका दांत क्या हो गया है, पीला क्यों है? पानी के कारण है?
जी।
अच्छा, आपके स्कूल में सब लोगों का है ऐसी कि आपका ही है?
बहुत सारे लोगों का।
बहुत सारे लोगों का है। आपका नाम क्या है बेटा?
रोशन कर रहा हूँ।
ऐसा, आपका दांत पीला क्यों है?
पानी के कारण।
पानी के कारण है। और भी स्कूल के लोगों का है ऐसा?
हाँ।
अच्छा, तो कभी डॉक्टर वगैरह दिखाए हो इसको?
नहीं।
यहाँ कैंप वगैरह लगा है कभी डॉक्टरों का स्कूल वगैरह में?
जी।
स्कूल में लगता है कैंप, डॉक्टर लोग लगाते हैं?
नहीं।
नहीं लगाते हैं। आपका क्या नाम है?
जसराज साहू।
ऐसे करेंगे बेटा दांत, आप ये देख सकते हैं कि इनका दांत जो है कितना पीला है। ये छोटी सी उम्र है। आपकी उम्र कितनी है बेटा?
नौ।
नौ साल की उम्र में आप इनके दांत देख सकते हैं। और ये इसी गांव की समस्या है। आसपास के पूरे गांव में सबसे ज़्यादा समस्या जो है डूमर पानी का है। हमारे पीछे का स्लोगन आप देखेंगे, स्वच्छ हो पानी इसी में जिंदगानी। ये जो है खोखले दावे जो है प्रशासन जो है कर रही है और प्रशासन यहीं तक जो है अपने नाकामी छुपाने में कामयाब नहीं है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं प्रशासन ने बाकायदा जो है एक फिल्टर प्लांट लगाया हुआ है जिससे लोगों को जो है स्वच्छ पानी मुहैया कराया जा सके। लेकिन ये फिल्टर प्लांट जो है सिर्फ दिखाने के लिए है। इस फिल्टर प्लांट जो है दो साल से बंद पड़ा हुआ है। फिल्टर प्लांट जो है काम नहीं कर रहा है। लगने के कुछ ही महीनों बाद ही जो है फिल्टर प्लांट जो है बंद पड़ा हुआ है और बच्चे जो है आज भी बच्चे जो है लाल पानी पीने को मजबूर हो रहे हैं।
पानी जो है एक मौलिक अधिकार होता है, किसी भी व्यक्ति को जो है स्वच्छ पानी मुहैया कराया जाए, ये प्रशासन की पूर्ण जवाबदारी होती है। लेकिन हमारे जिला प्रशासन और सरकार जो है इस ओर बिल्कुल भी गंभीर नहीं हो रहा है। छत्तीसगढ़ में जुम्मा जुम्मा जो है एक महीने को होने जा रही है, नई सरकार आई हुई है। इन बच्चों की समस्या और इन गांव वालों की समस्या, जो पूरा गांव जो है लाल पानी से ग्रसित है, जो एक प्रकार से आ, सारे के सारे बच्चों के जो दांत है या गांव के लोगों के जो दांत है वो पीले हो गए हैं, जिनको जो है फ्लोराइड, पानी में फ्लोराइड होने के कारण जो है एक हड्डी गलने वाली बीमारी होती है, जो हड्डी रोग विशेषज्ञ बताते हैं, फ्लोराइड की ज़्यादा मात्रा रहने से जो है हड्डी गलाने वाली बीमारी हो जाती है। हमारे साथ जो है इस स्कूल के सर हैं जो इस पूरे मामले को लेकर थोड़ा विस्तार से बताएंगे कि सर यहाँ वाकई इस गांव में मामला क्या है, ये लाल पानी, बच्चों के दांत पीले क्यों हैं और ये लाल पानी निकलने का मामला क्या है और अभी तक प्रशासन ने क्या-क्या कदम उठाए हैं यहाँ?
बिल्कुल सही बात बोले सर आप। यहाँ तो समस्या ये है कि यहाँ की पानी में जो है काफ़ी मात्रा में क्लोराइड है और ये स्कूली बच्चे नहीं पूरे गांव इनसे पूरा जूझ रहे हैं और शासन प्रशासन का अभी तक ध्यान नहीं गया है। दो हज़ार छः छः में जो ये प्लांट लगाया गया है स्वच्छ पानी, फिल्टर वाला पानी मुहैया कराने के लिए, लेकिन मात्र मशीन लगा दी है और एक जो दिख रहा है वो सब लगा के बस गए हैं। उसके बाद मात्र एक माह चला और अभी तक वो बंद पड़ा है, बिगड़ा है, तो उसका कोई देख रेख करने वाला नहीं है।
अच्छा, तो आपने कभी जो है इन इनके शिकायत जो है प्रशासन की किससे की है कि यहाँ लाल पानी आ रहा है?
बिल्कुल, कई बार हमने इसके बारे में शिकायत की है, खंड शिक्षा अधिकारी को भी गया है, जिला शिक्षा अधिकारी को भी गया है और पीएचई विभाग को भी हमने आवेदन दिया है कि यहाँ ऐसा ऐसा समस्या है और आपकी मशीन जो है बंद पड़ी हुई है, जिस पर ध्यान दिया जाए करके कई बार शिकायत कर चुके हैं।
अच्छा, शिकायत के बावजूद अभी तक किसी प्रकार का एक्शन नहीं लिया। तो सर आप लोग जो है इस गांव से हैं या दूसरे गांव से हैं?
नहीं सर, हम जितने भी हमारे स्टाफ हैं वो सब बाहर से आते हैं, सभी बाहर वाले हैं।
तो आप लोग कहाँ से पानी पीते हैं यहाँ जब आते हैं तो?
अब कई सर जो हैं, एक दो सर लोग अपने लाते हैं अपने सुविधा के लिए बाहर से, लेकिन हम लोग भी क्या करोगे, मजबूरी के कारण यहाँ का पानी पीना पड़ता है।
आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं यहाँ के पानी का फ्लोराइड का मात्रा इतना है कि यहाँ जो सर जो है यहाँ पढ़ा रहे हैं, बाहर से पानी लाकर पीने के मजबूर है। तो इन बच्चों को जो है प्रशासन जो है जहरीला पानी क्यों पिला रही है? आखिर इस ओर प्रशासन को बिल्कुल ध्यान देना चाहिए और स्वच्छ पानी मुहैया कराना चाहिए।